आज राज बारा बजे से पूरे देश में जी हाँ लोगडाउन चल रहा है और आज मुझे किसी ज़रूरी काम से बाहर निकलने का मौका मिला तो मैंने सोचा क्यूं ना एक वीडियो बनाय जाए और आप लोगों के साथ शेयर किया जाए और इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि लोगडाउन के वक्त मेलागनों का क्या मिजास है और क्या हाल है उन सड़कों का जो किसी वक्त लोगों की चहल पहल और ट्रैफिक से भरी रहती थी जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि कुछ लोग अभी भी सड़कों पर दिखाई दे रहे हैं यह सबी भी शायद किसी ज़रूरी काम से या जिन आफिसस में कुछ इम्प्लॉईस के साथ काम चल रहा है उस सिलसले में बाहर हो हम है नावल्टी सिनेमा पे जो कि मल्टि प्लेक्सिस के दौर से पहले लगनों का सबसे बड़ा हॉल हुआ करता था और यह रोट जाती है नाजा मार्केट के लिए जो कि एशिया का पहले या दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा कंप्यूटर मार्केट है और आज कल यहां भी सन्राटा चाया हुआ है क्या बार वैलेंटीनो रॉसी अरे लफ्ट साइड पे कैथेडरिल स्कूल और अभी हम है लगनों के फेमस हजजद गंज रोट पे और हजजद गंज को वही मकाम मिला है जो की दिली के कनौट प्लेस को बंबाई के बैंडरा को और बैंगलॉर के ब्रिगेट रोट को मिला है इन शॉर्ट हजद गंज जो है वो लखनों का हर्ट आफ दे सिटी भी बोला जाता है लेकिन लॉकडाउन के इस वक्त पे तो इस हर्ट की भी बीट बनते है तो भी हम क्रॉस करने जा रहे हैं लखनों के वर्ल्ड फेमस हजद गंज चौराहे को और आगे लेफ्ट एंड सा मेरी जेनरेशन में किसी ने इतना स्मूठ ट्राफिक देखा हो लखनों में मुझे ध्यान ने यह बिल्कुल वैसा ही सीन है जैसे हमारे घरवालों ने बताया था सेवेंटीज एटीज का जब लखनों की पॉपुलिशन कम थी रोड पर गाड़ियां कम थी और सबसे जरूरी पॉल्यूशन बहुत कम था स्पेडलिए को लेखना स्थेफ़ एंटेट पार गाड़ी ऑभ जाने स्थे जरूरी जरूरी अफने स्थेख़ एटीज लागशन में मुझे लेखने स्थेफ़ एगे के जरूर प्लाऊशन अबदिना जरूरी पार गाड़ीज श्यावा हम लोग हैं गुम्ती नगर में जो कि लखनों का काफी पॉर्ष एरिया है और बहुत कुछ हैं गुमने के लिए फैक्ट 101 जैनिश्वा मिश्रा पार्क जो कि एशिया का सबसे बड़ा पार्क है वो भी गुम्ती नगर में ही है और यह रहा पतरकार पुरम इसको मॉडरिन लखनों का मिनापाद भी बोल सकते हैं पूरे गुम्ती नगर का सबसे ज़्यादा भीड़ वाला और ट्रैफिक वाला एरिया यही जाना जाता है तो यह देखा अपने लखनों मेरी नजर से और मुझको रियलाइज हुआ कि इस शेहर को भी रिस्ट की उतनी ही जरूरत थी माई के इस वक्त पे मैंने ऐसा मौसम तो लखनों में कभी नी देखा ना बाहर इस टैम पॉल्यूशन जादा है और ना ही सड़क पे गंदगी एक बहुती फेमस लाइन लखनों की कि मुस्कुराइए आप लखनों में हैं भले हम इस वक्त मुस्कुरा रहे हो यह नहीं मुस्कुरा रहे हो लेकिन हाँ यह शेहर आज जरूर मुस्कुरा रहे